साथियों मर्द का सिंगार उसकी मर्दानगी ही तो होती है कौन नहीं चाहता है कि हमारी मर्दानगी बरकरार है और जानते हैं जब आप इस चीज को बरकरार रखते हो तो आप सबसे पहले मानसिक रूप से आनंदित होते हो और जब आप मानसिक रूप से आनंदित होते हों तो सारे रिक रूप से तो होना ही होना है कहा जाता है ना कि मन चंगा तो कठोती में गंगा तो आईए हम आपको आज अपने चैनल यूटूब डाक्टर एस्वी तिवारी के माध्यम से आपको एक ऐसा पंच रत्म देता हूं होम यह पहती कि उन 5 द्माओं का ऐसा खर्यान आज एसा रत्म देता हूं जो आपको इस समस्या की हमेशा हमेशा के लिए आपको पॉज़िव कर देगा सकारातम कर देगा उर्जा से भर देगा आपको मेरी एक एक बातों को ध्यान से सुनना है और इन 5 रत्म का प्रयोग कै कैसे करना है इसका क्या डोज है मैं सारी चीज़े बताऊगा सात्यों पहला रत्म है एसीड फास दूसरा रत्म है कलेडियम तीसरा रत्म है एगनस कैक्टस चौथा है डामियाना और पांच वाहे पावर प्लस पावर प्लस अब देखिए प्रयोग के तोर पर सबसे पहले हम लेते हैं आपका एसीड फास साथियों एसीड फास एसीड फास को 30 पावर में आपको पांच-पांच मुद्सुबह दोपार सामले ना है यह आपके वाइटल फ्लूइट को मेंटेन रखती है और आपको अंदर से जो है बहुत ही ताकतवर और पावर फुर बनाएगी इसका प्रयोग आप जैसी कंडिशन हो उसी के कार्डिंगली आप 15 दिन एक महिना ले लिजी काफी आराम हो जाएगा दूसरी दवा है दोस्तों कलेडियम देखिए कलेडियम की मदर टिंचर कलेडियम मदर टिंचर आपको पंदरा पंदरा बूस सुबह दो पहर साम एक कब पानी मिलेना है पानी अगर गुन गुना हो तो और अच्छा है और इसे आप कम से कम देड़ से दो महिना लेजिए आप देखिएगा कि आपके अंदर जो है बहुत ही सकारात्म कुर जाएगी तीसरी दवा है आपकी एगनस कैक्टस सातियों एगनस कैक्टस इंपोटेंसी की सेक्सवल विक्निस की बहुत ही अच्छी दवा पूरा डिस्किप्शन में आप लोगों को वीडियो में डाल दूँगा अगर इसके बारे में बहुत बताने लगूं सारी दमाओं के तो योग सबसे महत्तोपुण है आप इसे जाले तो एगनस कैक्टस को आप पंद्र पंद्रवों सुबा दो पहर साम लिजए बहुत ही इफ्यक्टिव दवा है वेल नोन मेडिसीन आप हो में पैथी और सेक्सवल विक्नेस इंपोटेंसी आपका चोथा रतन है डामियाना डाम बिल्कुल ही ऐसा लगे कि आयम आलमोस्ट टूटली फेल टूपर फार इंटरकोस अड़ेट कंडिशन यू अप्लाई तम्याना यानि पंद्रा पंद्रा बूंद आपको एक कपानी में सुबह दो पहर साम लेना है कुछ दिन तक ले लिजी बहुत ही आपको चमतकारी किस् पावर प्लस इसे आप 20 सुबह 20 साम आप ले लीजिए आपको सबसे अच्छी चीज क्या होगा कि आपको मानसिक मानसिक जो है रूप से जब आपको मजबूती होगी तो निस्चित रूप से आप सारी रिक रूप से भी अपने आपको इस्ट्राउग माहसूस करें तो सातियों आपने इन पांच रतनों को समझा जाना और देखिए थोड़ा सा डिस्किप्शन में जा करके देख लीजिएगा कि मुझ यह किस समस्या से दिक्कत है तो उसी के अप जरूरी नहीं कि इन पांचों दवाओं को एक साथ ही लिया जाए हो सकता एक दवा से भी आपका काम हो जा तो आपको डिस्किप्शन में जा करके जो मैं आपको दे रहा हूं अपने वीडियो की लास्ट में डिस्किप्शन में आप देख लीजिएगा और कोई अगर आपको दवा को यूज करने में कोई समस्या आ रही है जिससे कि आप समझ नहीं पा रहे हैं कैसे यूज करना है तो आप अपने छेत्र के किसी अच्छे हुमिपे ठीक चीकित सकते मिल करके आप डिशाइड कर लिजिए कंडिशन कर ल मंतुपुणा चीजें मैं दिया हूँ और आप लोग इसका प्रियोग करिए और प्रयोग करने के बाद आपको डिशाज का परेड़या आपके जीवन में में कितनी से हाली आई आपके जीवन में क्या बदलाव आया मैं इसे जान ना बैचानग एशाथ्यों आपको मेरी ज जानकारियां सर्थियों एक बात मैं आप लोगों को बता दूं कि यूटूब चैनल डॉक्टर एस्वितिवारी आपके जीवन को संतुलित करने का एक अभियान चेड़ रखा आपको सहरेरीक और मांसिक रूप से कैसे संतुलित रखा जाए आपको कोई समस्या होई उपयोगी सला प्लेलिस्ट में जाईए किसी भी समस्या की उपयोगी सला का वीडियो आप देख सकते हैं आपको किसी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए, मेडिसिन के बारे में जानकारी लीजिए, आपको योग के द्वारा अपने आपको बैलेंस रखना है, योग की वीडियो देखिए, आपको मन नहीं लग रहा है, गीत संगीत का आनंद लेना है, मेरी कभिताओं का आनंद लेना है समाजित परिस्थितियों पे आपके जीवन से संबंधित आपको जोड़ने के लिए जो मेरी रचनाएं हैं वो आपको एक-एक सब्दों में बहुत गहराई मिलेगी और पांचमा जो रूबरीक है जब आपको मैं ठीक करता हूं तो आपकी क्या प्रतिक्रिया है मैं आपको देने की कोशिश करता हूं ताकि आपको मेरे प्रति एक विश्वसनेता बनी रहे तो साथियों आज आज आपको आपके जीवन को यह महत्तपूर रत्न दे करके वाकई मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है आपको मेरी जानकारी कैसी लगी आपके प्रतिक्रिया के इंतजार में आपका अपना डॉक्टर इस्वी तिवारी कल्यान जी बहुत बहुत धन्यवाद जय हीद जय वार।